BJP सांसद Varun Gandhi अक्सर ऐसे बयान देते हैं जिसे लेकर BJP मुश्किलों में घिर जाती है। आज तो उन्होंने उस मुद्दे का जिक्र कर दिया जो पिछले नौ महीने से BJP के लिए परेशानी का सबब बना हुआ है। जी हां, उन्होंने Kisan Andolan को लेकर ऐसी टिप्पणी की है जिससे सत्तारूढ़ पार्टी के माथे पर शिकन आ सकती है। इसी के साथ ही उन्होंने इशारों इशारों में अपनी पार्टी को भी जमकर खरी खोटी सुनाई।
पिछले नौ महीने से दिल्ली बॉर्डर उस आंदोलन के गवाह बन रहे हैं जिसमें अन्नदाताओं की हुंकार है, अधिकारों की आवाज है, सरकार से दरकार है, कृषि कानूनों को वापस लो सरकार, कुछ तो करो सरकार। लेकिन सरकार है कि सुनने को तैयार नहीं है। इसलिए जहां एक तरफ किसानों का आक्रोश बढ़ता जा रहा है, तो वहीं अब BJP नेता भी अन्नदाताओं का साथ देते नजर आ रहे हैं। BJP सांसद Varun Gandhi अब खुलकर किसानों के समर्थन में उतर आए हैं। उन्होंने कहा कि मैं हमेशा किसानों के साथ खड़ा हूं। इसी के साथ ही Varun Gandhi ने अन्ना के आंदोलन का जिक्र करते हुए भी कहा कि देश के 543 लोकसभा सांसदों में से मैं अकेला ही व्यक्ति था। मैं आंदोलन में जाकर उनके साथ बैठ गया और उनका साथ दिया। ऐसे ही मैं किसानों का पूरे तरीके से साथ दूंगा। अन्ना हजारे के आंदोलन में भी मैंने ये पूछा नहीं कि मेरा दल उनके साथ है कि नहीं, लेकिन मेरा दिल उनके साथ है। Varun Gandhi ने अपने इशारों इशारों में BJP को खरी खोटी भी सुनाई। उन्होंने कहा कि मैंने जब भी किसी के साथ अन्याय होते देखा है तो हमेशा आवाज उठाई है। मैंने ये कभी नहीं देखा कि उसका मुझ पर क्या असर पड़ेगा। BJP सांसद के इस बयान से साफ है कि वो किसानों के मुद्दे पर विपक्ष के सुर में सुर मिला रहे हैं, जिससे सत्तारूढ़ दल की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। वैसे ये कोई पहला मौका नहीं है जब Varun Gandhi ने अन्नदाताओं के अधिकारों के लिए आवाज उठाई हो। इससे पहले Varun Gandhi ने किसानों के मुद्दे पर सीएम योगी को चिट्ठी भी लिखी थी। उन्होंने गन्ने की कीमतों में वृद्धि करने, गेहूं और धान की सरकारी खरीद पर बोनस देने, प्रधानमंत्री किसान योजना की राशि दोगुनी करने और डीजल पर सब्सिडी देने की मांग की थी। Varun Gandhi की इस चिट्ठी ने योगी की चिंता को बढ़ा दिया है, क्योंकि यूपी चुनाव सिर पर है। ऐसे में किसानों के मुद्दे पर Varun Gandhi के सहारे विपक्ष के तेवर और तल्ख होंगे। db live ki report.